कि अपने हेर पे आईल लगाना पसंद नहीं करते हैं क्योंकि आईल लगाने के बाद चिप चिपा शा बिखता है उसके बाद सेंपू से वस्क करना भी बहुत कोई पसंद नहीं करते हैं तो आज मैं इसी का सरीशन लाएं हूँ आप लोगों के पास बिना ओयल लगाए आप कैसे अपने बालों को न्यूटरिशन दे सकते हैं इसी के लिए मैं आज आप लोगों के साथ सेयर करूंगी एक हेर टोनर जिसके आपके रेगुलर यूज से आपके हेर रीग्रोथ होने मे हेल्प करेगा साथ हेर फॉल भी कंट्रोल होगा और आपके हेर को न्यूटरिशन भी मिलेगा तो यह हेर टोनर जो मैं यूज करूंगी बहुत ही कम इंग्रेवियंट से और बहुत ही आसान तरीके से आप इसे घर में प्रिपेर कर सकते हैं बीना कोई जहन रखते और इसे स को भी प्रेस कर लिजिए ताकि मेरी नई वीडियो की आने वाली नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिल सकें तो यह जो टोनर है इसे एपलाई करना बहुत ही आसान है आप सैंपू करने से एक दीन पहले इसे अपने पूरे हेर में स्कैल्प में एपलाई करे और इसे मौनिंग इसे आप सैंपू कर ले और देखिए इसका बेनिफिट्स यह आपके बालों को सिल्की सॉफ्ट साइनी बनाएगा साथी साथ आपके हेर को रिग्रोध करने में हेल्प करेगा और हेर फॉर को भी कंट्रोल करेगा तो चलिए इसे जल्दी से बनाना स्टाट क बनाने के लिए मैंने सबसे पहला इंग्रेट्स यहां पे लिया है फेनुग्रिक सीट यानि की मेथी के दाने मेथी के दाने हमारे हेर के लिए बहुत ही ज्यादा बेनिफिशियल है यह हमारे हेर फॉलिकल्स को एक्टिब करता है साथी साथ यह हमारे हेर को निउट्रिशन प्रुभाइट करता है तो यह बहुत ही पावर फुल इनग्रेडियेंस है जो कि आपकी हेर-फॉल को कंट्रोल करने में एल्प करता है इनग्रेडियेंस मैंने या-पे लिया मैं designed ब्लाक किवमिन सेट्स, यानि की कालोजीरे, जिसे हम लोग कलोजी, बोलते हैं, ये हमारे हेर को मजबूत करता है, नरिष्मिन प्रोबाइड करता है, और हेर फोल को कंट्रोल करने में हेल करता है, तो चलिए ये हेर टोनर बनाना स्टार्ट करते हैं, कि मैंने यहां पे एक पतीलय में करीबन दो कप पानी को involve होने के लिए गैस पे रगधिया है यह जोब kell टो फने लगे तब इस्में हम लोग मेथि के दाने यहां पे मैंने करीबन एक चममच मेथि के दाने लिये हैं और एक के छेसे चमच कलोंजी लिया है इसे डाल के अब हम योग इसे कम से कम दस मीट मीटएम फ्लेम में बॉल होने के लिए चोड़ देंगे इसे मैंने दस मीट मीटियम फ्लेम में बॉल कर लिया है और इसके बाद गैस के फ्लेम stri bread को अफ कर दिया है यह जब ठंडा हो जाए फिर इसे हम लोग किसी स्ट्रेनर की हिल्प से इसे चान लेंगे अब ठंडा होने के बाद एक स्ट्रेनर की हिल्प से हम लोग इसको इस तरह से स्ट्रेन कर लेंगे यह देखिए इसके बाद इसमें मैंने यहाँ पे हाफ टीस्पून एलोवेरा जिल इसमें एड़ कर दिया है और इसे अच्छे से अब मीक्स कर लेना है यह जो डिकॉक्षन बनके तयार है यह इतना ज़्यादा पावरफुल है यह आपको हेर को मजबूत करने में हेल्प करेगा और हेर फॉल को कंट्रोल करने में हेल्प करेगा इसे store करना भी बहुत आसान है, आप कोई भी spray bottle या फिर इस तरह के container में इसे store करके easily रख सकते हैं, इसे आप फ्रीज में store करके one week तक easily यूज कर सकते हैं, अगर आप इसे यूज करें, यूज करने से आदा गंटा पहले इसे फ्रीज से बाहर रख ले, फिर इसे यूज करें, अपने पूरे scalp में इसे apply करें, शैंपू करने से एक दिन पहले इसे अपने scalp में apply करें, और रात बर रहने दें, और morning में अपने hair को wash कर लें, इस तरह से आप इसे हफ्ते में कोशिस करें, तीन बार यूज करने का, तो इसका benefits आपको और भी ज्यादा मिलेगा, तो मिलते है नई एक वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्ला हपीज, थैंक यू भी वर्स फॉर वाचिंग मैं चैनल,